Hey guys, welcome back to super fast English academy. दोस्तों आप सभी का बहुत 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 स्वागत है। और आपको मैं बता दूं कि इंडियन Airforce का result आउट हो चुका है, आप अपना result देख लीजिएगा। और मेरे पास एक बच्चे का स्क्रीनशॉट आया था, मैं अभी जस्ट ऑफिशियल वेबसाइट पर मैं गया लेकिन वो ओपन नहीं हो पा रहा था, तो इसलिए आप अपनी result को अभी अगर आप नहीं देख पाए हैं तो लॉगिन करिएगा। और अगर आप फिर भी थोड़ा इश्यू आ रहा है then आप कुछ समय के बाद आप नाइट में देख सकते हैं अपने result को। और आपका result कैसा रहा, मैं अब बहुत ज़रूरी काम में लगा हुआ था इसलिए इंस्टेंटली आपको वीडियो नहीं मिल पाया, लेकिन आप अपना स्कोर आप ज़रूर बताना कि आपका स्कोर कैसा रहा था और कितनी मार्क्स आए आपके और आपका सिलेक्शन हुआ या नहीं हुआ। ठीक है, तो मैं एक बार बोलूँगा कि जिन बच्चों का हो गया है, जिन बच्चों के कट ऑफ से भी अच्छे नंबर हैं, उनके लिए बहुत बड़ा कॉन्ग्रेचुलेशन। आप मेरे साथ में रहे, हम आपके साथ में रहे, इसलिए आपका मैं एक बार दोबारा से thank you बोलता हूँ। और जो विद्यार्थी बॉर्डर पर हैं, यानी जो कट ऑफ है उसके आसपास हैं, तो देखिए जब तक आप आउट नहीं हो जाते रेस से ना, तब तक आपको कोई फेल नहीं बोल सकता। आप फेल नहीं हैं, आप एयरमैन हैं और जैसा भी रहेगा वैसा, क्योंकि देखो बॉर्डर पर है इसका मतलब आप थोड़ा और करेंगे अगली बार तो दोबारा हो जाएगा। बस अपने, मैंने क्या बोला कि मन के हारे हारे और मन के जीते जीत। आप, आ, आपकी जो जीत है ना मैं, वो हमेशा आपके मन, आपके सोचने पर डिपेंड करती है। इसलिए हार नहीं मानना है जिनका भी बॉर्डर पर है, और अच्छा result रहेगा आप सभी का। और जिन विद्यार्थियों का नहीं हुआ है वो परेशान ना हो, वो बिल्कुल भी परेशान ना हो, उनके लिए भी मैं दो शब्द ज़रूर कहूँगा, क्योंकि आखिर में आप भी वो विद्यार्थी हैं जो काफ़ी पुराने स-, तकरीबन एक साल से आप मेरे साथ जुड़े हुए और इसी विश्वास के साथ कि चलो अच्छा, मैं आपसे एक चीज़ पूछना चाहूँगा, आप ऑनेस्टली इस बात को जवाब दीजिएगा कमेंट में कि आप आए चैनल पर पढ़ा और जो भी मैंने पेन कॉपी में जो भी कुछ पढ़ाया, क्या आपका उसमें इंग्लिश में थोड़ा बहुत भला हुआ या नहीं हुआ? आप ऑनेस्टली बताना कमेंट में। अगर आपका कुछ भला हुआ है, भले ही आप कट ऑफ को पार नहीं कर पाए वो एक अलग बात है, लेकिन इंग्लिश में कुछ इम्प्रूवमेंट हुआ आपका, अगर हुआ है तो ज़रूर आप कमेंट कर दीजिएगा। और जिन भी विद्यार्थियों का कट ऑफ पार हो चुका है उनका, अ, जीडी के लिए, फिजिकल के लिए एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएँगे। तो वो विद्यार्थी अपनी लाइफ में, मैंने हमेशा आपसे लास्ट जब आप एग्ज़ाम क्वालिफाई करते हैं तभी मैं आपसे एक चीज़ माँगता हूँ, और वो ये है कि आपके मन में एक चीज़ तो फाइनली एक कंक्लूजन निकला होगा कि यदि हम अपने राम सर जी के चैनल से पढ़ते हैं English, specially English for air force या फिर नेवी के लिए, तो बंदा इंग्लिश में तो कभी फेल नहीं हो सकता। अगर ये भाव आपके मन में आ रहा है तो आप अपने भाइयों को, जो भी आपके रिलेटिव्स हैं, दोस्त हैं, उनको आप ज़रूर बताना, क्योंकि मेरा कोई कोई एडवर्टाइजमेंट नहीं होता है, ना ही मैं कभी करता हूँ, और आप ही मेरे एडवर्टाइज़र हो। इसलिए ऑनेस्टी के साथ अपने दोस्तों को, यदि आपका भी कुछ इसमें भला हुआ है तो आप ज़रूर अपने सभी मित्रों को ज़रूर बताएँ कि हमारे सर जी का चैनल है और वहाँ पर आप पढ़ सकते हैं। अच्छा, एक और बात, आपके मम्मी पापा काफ़ी खुश हुए होंगे और आप भी बहुत खुश हुए होंगे जब आपने इस result को देखा होगा। एक बच्चे का स्क्रीनशॉट है, बातें बहुत हैं करने को, लेकिन लिमिट है थोड़ा सा, और कुछ ज़रूरी भी वीडियोज़ है वो आपको कल मैं बता दूंगा। एक कैंपेन है, उसमें आप सभी को शामिल होना है। ऐसा ना सोचें कि जो विद्यार्थी पास हो गए उनका उस जो हम एक ऑनलाइन लाइक प्रोटेस्ट करेंगे तो उसमें आपको पार्टिसिपेट नहीं करना है। सभी विद्यार्थियों को उसमें पार्टिसिपेट करना है। बता मैं कल दूंगा, अभी आपको मैं रियलिटी बताऊं तो अभी आ, कहते ना वीट यानी गेहूं के खेत में भी पानी चल रहा है, नाइट हो रही है और मैं अभी खेत पर हूँ। तो अभी जस्ट ये सारा काम मुझे पता चला था, इसलिए मैंने आपको इमीडिएटली फ़ोन निकाल के और ये वीडियो रिकॉर्ड करना स्टार्ट कर दिया। अच्छा, अब देखिएगा एक बच्चे का है और वो मैं थोड़ा सा यहाँ पर बता देता हूँ। ये आप देखिएगा, ये एक विद्यार्थी का मेरे पास यहाँ पर आया हुआ है और ये देखिए कट ऑफ आप देख रहे होंगे बाई ग्रुप में 29.25 है और एक्स ग्रुप में, यार एक्स ग्रुप में तो बहुत ज़्यादा हो गया 43 आप जान सकते हैं एक्स ग्रुप के अंदर। और बाई ग्रुप में तो आपने ही बताया था, और आपने बताया था तो मतलब समझ सकते हैं कि आप बोल रहे थे सर वाई ग्रुप में सच में पेपर बहुत डिफ़िकल्ट था, तो उसके अकॉर्डिंग आपका कट ऑफ भी जो है वो डिफ़िकल्ट देख सकते हैं बहुत नीचे गया है पेपर के अनुसार। अच्छा, तो आप अपना स्कोर आप ज़रूर बताना और कितना अच्छा रहा पेपर, इंग्लिश का सफ़र कैसा रहा, जो भी हो, लेकिन क्योंकि मैं इंग्लिश का टीचर हूँ इसलिए मैं आप सभी से यही जानने की कोशिश करूँगा कि अब तक जो हम पढ़ाते आ रहे हैं, क्या हम आपके जो भाई आगे पढ़ेंगे या आप भी दोबारा पढ़ेंगे जिनका नहीं हुआ है, क्या इसी रिदम में हमें चलना चाहिए या फिर कुछ बदलाव करना चाहिए। अगर आपके पेपर में उससे हेल्प होती है, अच्छा स्कोर आता है, तो आप बोल सकते हैं कि सर जिस तरीके से आप पढ़ा रहे हैं आज तक उसी तरीके से पढ़ाते रहिएगा, क्योंकि वही सब एग्ज़ाम में आता है और ये बिल्कुल सही बात है। तो हार मत मानिएगा। अभी आपको पता है कि रैली की भर्तियां चल रही हैं, उनमें आप आवेदन करिएगा अगर आपका परसेंटेज अच्छा है तो। और उसके बाद देखो कुछ समय के बाद वैकेंसीज तो आएंगी, ज़रूर आएंगी। तो मैं हमेशा बोलता हूँ कि आप परेशान ना रहें, वैकेंसीज आती रहेंगी। और मैं ये जानता हूँ कि यदि आप पिछले एक साल से लगे हुए थे अपने ड्रीम को पूरा करने के लिए। तो यार मैं, क्योंकि मैं अपनी इस टाइम पर एक विद्यार्थी का जीवन जी रहा हूँ तो मैं अच्छी तरह से जानता हूँ कि हम कितना स्ट्रगल कर रहे हैं और कर चुके हैं और हमारी इच्छा के अनुसार रिज़ल्ट ना आए तो बड़ा ही दुख होता है। ये मैं बहुत अच्छी तरह से जानता हूँ, क्योंकि आप और हम वो विद्यार्थी हैं जो पिछले एक साल से लगातार इन एग्ज़ाम्स को क्वालिफाई करने के लिए, अपने सपनों को, अपने माँ बाप के ड्रीम्स को पूरा करने के लिए कंसिस्टेंटली मेहनत कर रहे हैं और आप आगे भी करेंगे। देखिए, आप और हमारा सिर्फ एक ही काम है, वो है एजुकेशन से संबंधित। आपको भी पेपर क्वालिफाई करना है, तो ऐसे में आप लगातार कंटिन्यू आगे बढ़ते रहें। मैं हमेशा बोलता हूँ, आपके, आपने भी ये सोच रखा होगा, देखो फेल पास होना ये विद्यार्थी के जीवन का एक पार्ट होता है। आप ये ना सोचें कि मैं फेल हो गया, मेरे पास दूसरा ऑप्शन नहीं है, आप ऐसा बिल्कुल भी ना सोचें। मैं हमेशा बस यही कहूँगा कि आप अपने अंदर पॉजिटिव एनर्जी ही रखें, क्योंकि नेगेटिव एनर्जी आने पर आप टूट जाएंगे। और आज के वक्त में ऐसा कोई नहीं है जो आपको ये बोल सके कि आप परेशान मत होइए, दोबारा से पढ़िए और एक बार दोबारा हो जाएगा। आपकी उम्र अगर Airforce से निकल जाती है, नेवी से निकल जाती है, तो क्या आपके पर कट जाएंगे क्या? नहीं कटेंगे। हमारे पास ऐसे बहुत ज़्यादा डिपार्टमेंट होते हैं जिनके आपकी उम्र 25 होती है, लास्ट उसमें 28 साल साल होती है, तो बहुत सारे डिपार्टमेंट है, है ना। तो आप जान सकते हैं कि अभी आप Airforce नेवी के लिए है ना फाइट कर रहे हैं, जिनकी उम्र नहीं बची है उनके लिए पुलिस डिपार्टमेंट है, सब इंस्पेक्टर है, सीपीओ के ज़रिए जा सकते हैं आप, सीजीएल की तैयारी कर सकते हैं। तो जो भी आप बनना चाहते हैं उसकी तरफ आगे कदम बढ़ा सकते हैं। और ये भी सच है जिनके पास अभी अटेम्प्ट है वो विद्यार्थी भी इस चीज़ को बड़े जल्दी समझ जाएं कि जो कंपटीशन आप जान सकते हैं कि ट्वेल्थ में होता है ना, बड़े कम उम्र के बच्चे होते हैं, उनके बीच में होता है। तो आपने इस result को देख करके आप एक मैसेज ये <clears throat> अपने दिमाग में उतारिएगा कि यार हमसे कुछ मिस्टेक तो ज़रूर हुआ होगा। और मैं ये भी जानता हूँ कि इस वीडियो को जो बच्चे देख रहे हैं जिनका नहीं हुआ है वो बहुत इमोशनल है इस समय, और वो ये बता नहीं पा रहे कि सर हमने पढ़ाई बहुत किया था। सर मैं ये जानता हूँ कि कहीं ना कहीं मिस्टेक हो जाती है, और सच बात यह है कि एक टीचर यूट्यूब पर आकर के बोल देगा हमने गलतियाँ की है, हमें हमें सुधारनी है वो गलतियाँ, लेकिन सच बात तो ये है यार वो गलतियाँ इतना जल्दी नज़र भी तो नहीं आती हैं अपन को, क्योंकि उस टाइम तक हम बहुत ज़्यादा सिलेबस को कंप्लीट कर चुके होते हैं, कई बार रिवीजन कर चुके होते हैं। वो डिपेंड करता है कि एग्ज़ाम हॉल में एग्ज़ाम टाइम पर आपका टाइम निकलता जाता है, वो एक अलग प्रेशर होता है। देखिए घर बैठ के लाइब्रेरी में पढ़ करके एक प्रैक्टिस सेट लगाने पर जो स्कोर प्राप्त होता है वो, और आप you know आप Airforce एयरमैन के एग्ज़ाम में बैठे हुए है ना, जो आपका लाइफ चल रहा है, उन दोनों में बड़ा फ़र्क होता है। तो ये चीज़ें आपको अब देखो, मैं जान सकता हूँ आपके मम्मी पापा वो भी बेचारे ये सोच रहे होंगे अपने मन में कि मेरा बेटा पिछले एक डेढ़ साल से लगा हुआ है और अभी तक सिलेक्शन नहीं हुआ। मैं जानता हूँ ऐसे माँ बाप जो होते हैं ना, उनको एक्चुअल में देखो उनकी गलती नहीं है, उनकी उम्मीदें ज़्यादा हैं और वो क्योंकि इतने ज़्यादा एजुकेटेड तो वो नहीं है जिनको आप आराम से समझा सको कि वो नहीं समझ पाएंगे। उन्हें तो मतलब ये लगता है कि यार एक साल हो गया अभी तक मेरा बच्चा फेल होते जा रहा है। आपको जब मैं, आप देखिए जब मैं इस लाइन में आया, कंपटीशन की लाइन में, एक ऐसा वक्त आएगा जब आपको मैं पूरी सारी बातें बताऊंगा। मैंने अपनी लाइफ में हमेशा आज तक और आगे तक भी यही मंत्र रहेगा कि जब तक मेरी उम्र है, जब तक मेरे पास चांस हैं, तब तक मैं हर एक एग्ज़ाम के लिए जी जान से मेहनत करूंगा। आप अलोन हैं, मेरे पास दो बच्चे हैं, मेरा पूरा फैमिली है और टेन ईयर्स मेरी मैरिज को, शादी को हो गया। उसके बावजूद भी घर की गृहस्थियों के काम को पूरा सारा काम करना पड़ता है। हर तरीके से जिम्मेदारियों से परिपूर्ण हूँ, उसके बावजूद भी कभी भी ऐसा कभी अपने मन में ये ख्याल नहीं आता कि यार इस बार मैं फ़ेल हो गया, आगे मुझे नहीं पढ़ना चाहिए, कुछ और काम कर लेना चाहिए, बच्चे भी हैं उनका भी अपना फ्यूचर देखना है, है ना। तो मैं, मेरे मन में कभी नहीं आया आज तक, है ना। तो फेल होना पास होना ये अपनी भी लाइफ का एक हिस्सा रहा है, बड़ा अहम हिस्सा रहा है। लेकिन मैं इनसे कभी भी नहीं हार मानता। मेरा हमेशा अभी भी पेरेंट्स बोलते हैं बेटा जब तक उम्र है तब तक करते रहो, और मैं हमेशा बोलता हूँ इस बार भी फेल हो जाऊँगा तो मर नहीं जाऊँगा, आगे भी वैकेंसी आएगा फिर भी पढ़ूंगा, तब तक पढ़ूंगा जब तक मेरा उम्र नहीं निकल जाता। मतलब ये मैं बातें बनावटी नहीं कह रहा, ये अपने आप को इतना मैंने कॉन्फिडेंट कर रखा है कि पढ़ने से सारी चीज़ें आसान हो जाती हैं। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, हम स्ट्रगल करते रहते हैं लाइफ में, बड़ा पढ़ाई करते हैं, उसके बावजूद भी हमारा नहीं हो पाता। तो मैं यही कहूँगा कि आप अपने सपनों को ना मरने दें, दुखी ना हो कि मेरा नहीं हुआ, आगे नहीं हो पाएगा, इतना पढ़ाई किया मैंने, घर से बाहर रह रह करके पढ़ा, चौदह चौदह पंद्रह पंद्रह घंटे पढ़ा। मेरे दोस्त, ये आप अपने आप को एक अच्छा कर रहे हो, मजबूत कर रहे हो। मैं कई एग्ज़ाम्स में फ़ेल हो चुका हूँ, पढ़ाई कर रहा हूँ और अच्छे एग्ज़ाम्स में को भी मैंने क्वालिफाई किया है, फिर भी पढ़ाई कर रहा हूँ, है ना, और आगे बढ़ने के लिए। तो बेसिकली पढ़ना तो पड़ेगा, फेल होना पास होना ये बिल्कुल गलत नहीं होता है, बिल्कुल कोई गंदी बात नहीं है। फेल पास ये तो जीवन का एक हिस्सा होता है ना। आप निराश ना हो जिनका भी नहीं हुआ है, और आप अपना स्कोर आप ज़रूर बताना, आपका अनुभव कैसा रहा पेपर में, कैसा पेपर आया था और कुछ इंग्लिश में कैसा हुआ। बाकी तो मैं ज़्यादा नहीं बोल पाऊँगा, बट इंग्लिश में कैसा रहा वो आप ज़रूर बताइएगा। आप देखो निराश मत होना, मैं चिंता मत करना, बहुत जल्दी एक दो दिन में मैं आपसे और बातचीत करूँगा, ठीक है। पहली बात, एक ही बात, वीडियो को कोई लाइक वाइक नहीं करना, लेकिन आप बिल्कुल परेशान ना रहें, रिजल्ट जैसा है उसे आप स्वीकार करें, बिल्कुल परेशान ना रहें, बस मैं यही कहना चाहूँगा। Thank you, धन्यवाद।